तो हे गाइस गुड मॉर्निंग, आपका रोशन फिर से लेके आ गया है पूरे Bihar के कोने कोने से यूनिवर्सिटी न्यूज। तो फिलहाल दोस्तों हम शुरू करते हैं। तो यहाँ पहली दोस्तों न्यूज निकल के आ रही है आप लोगों को कि यहाँ पर लेटेस्ट अपडेट है कि बीए का फॉर्म भरने में अवैध वसूली से आक्रोशित जितने भी कॉलेज छात्राओं ने सड़क जाम लगा किया हंगामा। जी हाँ दोस्तों, इन्होंने कहा कि बंधक बनाने का आरोप और इन्होंने कहा कि अवैध वसूली की जा रही है, जितना यूनिवर्सिटी कहा उससे अधिक पैसा ले रही है। फ्रेंड्स अब आते हैं यहाँ पर लेटेस्ट न्यूज़। तो फ्रेंड्स यहाँ पहला न्यूज़ है यहाँ पर कि स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड से नहीं मिला लोन, सड़क पर उतरे छात्र, पुलिस ने ढूंढ डाला। जी हाँ दोस्तों, स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड में आजकल किसी किसी को ही लोन मिल पा रहा है, इसीलिए दोस्तों यहाँ पर ये खबर निकल के आई है। और फ्रेंड्स यहाँ पर दूसरी खबर है, पीयू में बीएससी में एडमिशन के लिए एंट्रेंस टेस्ट आज होने वाली है बीएससी की, और दोस्तों बीए की कल होने वाली है। तो हमारे तरफ से आप सभी लोगों को बेस्ट ऑफ लक। और दोस्तों यहाँ पर सीट को लेकर यहाँ पर कुछ बताई गई है दोस्तों, तो मैं आप लोगों के लिए ये वाली खबर के लिए एक स्पेशल वीडियो लगा दूंगा और आप लोगों को बताऊंगा फर्स्ट काउंसलिंग में कितने लोगों को बुलाया जाएगा। तो फ्रेंड्स शुरुआत करते हैं यहाँ पर नेक्स्ट न्यूज तरफ आइए। वहीं फ्रेंड्स एक बहुत ही बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, पीपीयू अर्थात patliputra University है, उसने वोकेशनल कोर्स परीक्षा फॉर्म का आवेदन बीच में ही रोक दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, लगातार होते हुए दोस्तों ये जो परेशानी जो सभी लोगों को हो रही है वो लगातार परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। ऑनलाइन फॉर्म भरने में तकनीकी समस्या लगातार आ रही है। यही वजह है कि बीच में ही वोकेशनल कोर्स के लिए परीक्षा फॉर्म के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया रोक दी गई है और हाल का विश्वविद्यालय की तरफ से कोई कारण नहीं बताया गया है। लेकिन दोस्तों बाकी सबका अभी रेगुलर का चल रहा है। दोस्तों मैं आपको ये बोलूंगा, अगर आप बीकॉम वाले हो तो बीकॉम वाले जल्दी से कर लो, तो फिर आप लोगों को बाद में फिर से कहीं गड़बड़ ना हो जाए। फ्रेंड्स अब चलते हैं यहाँ पर नेक्स्ट अपडेट। फ्रेंड्स और नेक्स्ट अपडेट यहाँ पर ये है कि परीक्षा के बाद देर रात क्लैट का आंसर की जारी हो चुका है, आज तक आपको दर्ज करना है। वहीं फ्रेंड्स एक, एक यूनिवर्सिटी है मौलाना मजरुल हक यूनिवर्सिटी, जिसमें आप लोग की पीजी की परीक्षा संपन्न हो गई है। जी हाँ दोस्तों, पीजी की परीक्षा आप लोग के संपन्न। वहीं फ्रेंड्स फ्रेंड्स आप लोगों को women's college, Patna women's college में सेकेंड मेरिट लिस्ट जारी हो चुकी है दोस्तों, जिसमें सोमवार को वेबसाइट पर एमसीए, बीएससी, बीसीए व एम बायो का कुछ कुछ मेरिट लिस्ट जारी कर दी गई है, तो जाके अपना अपना देख लो। और वहीं फ्रेंड्स एक और न्यूज निकल के आ रही है कि मैट्रिक इंटर परीक्षा 2022 का रजिस्ट्रेशन अब 15 तक होने वाली है। फ्रेंड्स अब चलते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगली खबर है बीएचयू का जो पीईटी रिजल्ट है वो दोस्तों आ चुका है, काउंसलिंग और थ्योरी दोनों का अगर आपने दिया है जाकर देख लीजिएगा दोस्तों। वहीं फ्रेंड्स अगली अपडेट है कि इग्नू जो है फ्रेंड्स, इग्नू जुलाई सत्र 2020 में दाखिला 30 तक लेने वाली है। जी हाँ दोस्तों, फिर आपको मौका नहीं मिलेगा। वहीं पटना जो यूनिवर्सिटी है गाइस, Patna university में बीएड के एग्जामिनेशन पार्ट वन दो उन्नीस से इक्कीस वाले सेशन के अंदर में उनका पटना साइंस कॉलेज टाइम दो से पाँच बजे रूटीन जारी हो चुकी है। कब से कब तक एग्जाम उनका होगा दोस्तों, तो ये देख लो। मैं फिलहाल इसका फोटो अपने टेलीग्राम चैनल भेज दूंगा, अगर वो बीएड वाले हैं जाकर देख लीजिएगा फ्रेंड्स। वहीं फ्रेंड्स यहाँ दूसरी खबर निकल के आ रही है फ्रेंड्स कि आप लोगों को आज से भरा जाएगा बीएड का फाइनल ईयर का परीक्षा फॉर्म। जी हाँ, जयप्रकाश विश्वविद्यालय नाम सुना होगा आपको, जयप्रकाश यूनिवर्सिटी का, उसमें ये खबर निकल के आ रही है छपरा सीवान गोपालगंज से कि आज से आप लोग बीएड का फाइनल ईयर का एग्जाम फॉर्म भर सकते हो। वहीं फ्रेंड्स आप लोगों से ये आप बीए जो जयप्रकाश विश्वविद्यालय है उसमें ये लिया गया है निर्णय कि पंद्रह अक्टूबर से होगी आप लोग की परीक्षा। दोस्तों इसका फोटो मैं सेंड कर दूंगा, जाकर देख लीजिएगा। वहीं फ्रेंड्स बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी में एक आपको पार्ट थ्री परीक्षा फॉर्म भरने की नोटिस जारी हो चुकी है, जिसमें कहा गया है कि आप लोग को बारह से लेकर चौदह अक्टूबर तक फॉर्म भर सकते हो। जाकर देख लेना दोस्तों क्या है कैसे है। वहीं फ्रेंड्स यहाँ पर बी एच यू को लेकर एक और अपडेट निकल के आ रही है, जिसमें आप लोगों को कहा गया है कि बी एच यू में एक अक्टूबर से काउंसलिंग होने वाली है। सत्र दो हज़ार बीस से इक्कीस के लिए एकेडमिक कैलेंडर जारी हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, एक अक्टूबर से। वहीं फ्रेंड्स बता दूं आप लोग को कि विश्वविद्यालय में परीक्षा है लंबित, छात्राएं परेशान हो चुके हैं, ये खबर निकल के आ रही है भूपेंद्र नारायण मंडल यूनिवर्सिटी से। वहीं फ्रेंड्स आप लोग को नौवीं व ग्यारहवीं बढ़ी आप लोग को रजिस्ट्रेशन तिथि पंद्रह अक्टूबर तक बढ़ा दी गई है। जी हाँ दोस्तों, ये लगातार ऑलरेडी बढ़ते जा रही है। वहीं फ्रेंड्स आपको bn मंडल जो यूनिवर्सिटी है उसमें ये आपको उनतीस से पार्ट वन में नामांकन होगा, जिसके बारे में अपडेट दी गई है। वहीं फ्रेंड्स आप लोग को जो bihar University है जिसमें ये कहा गया है कि आज से भरे जाएंगे यूजी व पीजी के परीक्षा फॉर्म। जी हाँ दोस्तों, आज से भरे। वहीं friends B R Ambedkar university Bihar Baba Saheb Bhimrao में आप लोगों को एग्जाम फॉर्म भरने के लिए कुछ नोटिस जारी हुई है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट देख लो, ले लो दोस्तों, मैंने तो भेज दूंगा, पॉज करके पढ़ लो दोस्तों। अब चलते हैं नेक्स्ट खबर तरफ में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर कोई महाराजा कॉलेज है आरा से, जिसमें आप लोगों को डिपार्टमेंट तरफ से एग्जाम रूटीन जारी हुई है, जिसमें आप लोगों को अपना अपना पेपर का एग्जाम पीजी सेमेस्टर वन वाले जाकर दे दीजिएगा। ये मैं रूटीन जारी कर दूँ, मतलब भेज दूंगा टेलीग्राम चैनल पर, जाकर देख लीजिएगा। वहीं फ्रेंड्स आपको एसपी जैन कॉलेज में कोई है जिसमें इंटरमीडिएट कला विज्ञान वाणिज्य में सत्र दो हज़ार बीस से बाईस वाले को फॉर्म फीस जमा करने के लिए निर्देश दिया गया है, जिसका लास्ट डेट बताया गया है। वहीं फ्रेंड्स यहाँ पर वीर कुंवर जो सिंह यूनिवर्सिटी है, आप लोग नाम सुने होंगे आरा वाले, जिसमें आपको कुलपति के तरफ से ये एप्लीकेशन फॉर्म और Admission के साथ फोटो चिपकाने चिपका कर जमा करने के निर्देश दिया गया है, उसके बारे में यहाँ पर सेम अपडेट है। वहीं फ्रेंड्स आप लोग को lnmu नाम सुना होगा आप लोग को, Lalit Narayan Mithila university का, जिसमें डिस्टेंस एजुकेशन जो कर रहे हैं उसमें कहा गया है कि आप लोग की एडमिट कार्ड की हॉल टिकट जारी कर दी गई है, जाके अपने अपने वेबसाइट से देख लीजिए। वहीं फ्रेंड्स Purnea University में B A B S C B com part one में Admission के लिए मेरिट लिस्ट कल ही आ गया था, तो जाके देख लीजिएगा। वहीं फ्रेंड्स भागलपुर में मारवाड़ी कॉलेज में दो सौ सात सीटों पर नामांकन होने वाला है, उसको लेकर यहाँ पर अपडेट आई है, तो जाकर दोस्तों आप लोग देख लीजिएगा। वहीं फ्रेंड्स कल आपको शाम में मगध जो यूनिवर्सिटी है उसमें आप लोगों को एग्जाम की रूटीन जारी की गई, जहां पर आप देख सकते हो, जिसमें मगध यूनिवर्सिटी के बारे में कहा गया कि आपका कोई एग्जामिनेशन प्रोग्राम है बीपीएटी फर्स्ट, थर्ड एवं फिफ्थ एंड सेवन सेमेस्टर का, उन सभी का एग्जाम रूटीन जारी कर दिया गया है। कितना से कितना बजे तक होगा उसके बारे में यहाँ पर अपडेट दी गई है, तो मैं इसका फोटो सेंड कर दूंगा, जाके आप देख लीजिएगा। वहीं फ्रेंड्स मगध जो यूनिवर्सिटी है उसमें आपको बीपीएटी सेकेंड ईयर का भी जारी हो चुका है। कब से कब तक उनका पेपर नेम होगा, क्या होगा, कैसे होगा, इसके लिए रूटीन जारी हो चुका है। मैं इसे सेंड कर दूंगा, जाके दोस्तों आप लोग देख लीजिएगा। अब चलते हैं दोस्तों यहाँ पर आप लोग का तो पीपीयू जो है आपको सेकेंड लिस्ट जारी कर दी गई है, तीन तक आपको नामांकन लेना है। और वहीं पीपीयू में पीजी और यूजी और पीजी के परीक्षा फॉर्म पाँच तक भरे जाएंगे, तो ये तो आपको पता ही है, जाकर देख लीजिएगा। वहीं दोस्तों एक और अपडेट देनी है कि सबसे हाई कटअप गणित में 82 फीसदी गया रहा है एएन कॉलेज का। जी हाँ, पीपीयू में जो एएन कॉलेज है उसमें सेकेंड मेरिट लिस्ट में भी 82 परसेंट तक का गया है कटअप, समझ सकते हैं कितनी। वहीं फ्रेंड्स बता दूं कि एक नोटिस आई थी patliputra University की तरफ से, जिसमें यह कहा गया है कि अभी सिर्फ आप लोग को UG regular part one, part two और पीजी रेगुलर सेमेस्टर वन टू का एग्जाम फॉर्म भराया जा रहा है। बाकी UG vocational, PG vocational, bliss मिलिस का परीक्षा फॉर्म भरने तिथि बाद में घोषित किया जाएगी, अभी नहीं आई है, इसको लेकर भी नोटिस। वहीं फ्रेंड्स एक बहुत ही बड़ी अपनी आ रही है कि मिथिला विश्वविद्यालय में छात्रों को नहीं देनी होगी कोई डिग्री, पार्ट वन टू में पीजी द्वितीय सेमेस्टर की परीक्षा होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, mithila university एक बहुत ही बड़ी अपडेट लेकर आई है, जिसमें उन्होंने कहा है कि आप लोगों को पार्ट वन टू एवं पीजी द्वितीय सेमेस्टर की परीक्षा के बारे में कोई डिग्री नहीं देनी पड़ेगी। ये एक अच्छी खबर उनकी तरफ से निकल के आ रही है। तो फ्रेंड्स देख, वहीं फ्रेंड्स आप लोगों को यहाँ पर 120 सवाल पूछे जाएंगे इंटीग्रेट बीएड इंट्रेंस टेस्ट में। तो फ्रेंड्स फोर इयर्स का बीएड चार अक्टूबर को होने वाली है, तो अगर आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हो तो बहुत अच्छी बात है दोस्तों। फिलहाल मैं educational rk point पर लगातार मेरी क्लास चल रही है, जाकर देख लीजिएगा, जिसमें आप लोगों को हर एक बात बताता हूँ फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स यहाँ देख लीजिएगा। वहीं फ्रेंड्स यहाँ दूसरी खबर यहाँ पर देखिएगा, जिसमें यह कहा गया है कि नौवीं व ग्यारहवीं में पढ़ रहे छात्र पंद्रह अक्टूबर तक कर सकेंगे रजिस्ट्रेशन के लिए आवेदन, हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया गया है, जाकर देख लीजिएगा दोस्तों। तो फ्रेंड्स ये थी आज की टोटल बिहार के न्यूज़ के ऊपर में, जहां मैंने आप लोगों को ढूंढ ढूंढ खबर दे दिया है। और दोस्तों मैं पूरे दिन patliputra University में कुछ न कुछ अपडेट आती रहती है, पूरे दिन एग्जाम फॉर्म को लेकर या फिर दोस्तों बीएचयू या फिर डीयू, न जाने कितने सारे ऐसे अपडेट हैं जो कि आपको आती रहती है यूनिवर्सिटी के लेकर, जो जैसे ही मुझे पता चलती है मैं आपको सबसे पहले इंस्टाग्राम पर आपको पोस्ट कर देता हूँ। तो अगर आप मुझे फॉलो करते हो इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लो, क्योंकि वहाँ सबसे अधिक मैं अपडेट देता हूँ दोस्तों। दोस्तों ये वीडियो कैसे लगी जो बताना, और दोस्तों आप लोग वीडियो सपोर्ट नहीं करते हो दोस्तों, one like one share one motivational, पूरे दिन की मेहनत लगती है, ठीक है दोस्तों। तो आपका एक सपोर्ट मुझे चाहिए दोस्तों, और दोस्तों तो सपोर्ट के लिए बस आप शेयर कर दीजिए, बाकी सब कुछ नहीं चाहिए, बस आप शेयर कीजिए वीडियो को, लाइक कीजिए। गुड बाय, मिलता हूँ फिर से कल फ्रेश वीडियो में, तब तक धन्यवाद, जय हमेशा की तरह जय हिंद जय भारत।